हेलो गाईज स्वागा थे आपका मेरे सी यूटूब चैनल पर जिसकना है प्रोग्रामिंग विद प्रियांस आज हम सीखने वाले कि हम पाइथन के दूर्ग नीज दो लिस्ट में से डिफरेंट आइटम्स को कैसे फाइंड कर सकते हैं तो इसके लिए हम सेट्स का यूज करेंगे जैसा कि मैंने आपको पछली वीडियो से बताया है तो जैसे में आप पहले लिस्ट बना लेता हूं दो ठीक है जैसे आप बन से लेके नाइन तक बना लेता हूं उसके बाद एक टू फॉर सेक्स एट ऐसे करके बना लूँगा और कि आपने ऐसा करेंगे कि या जो जिससे की हमारे इसके उपलीकेट अटम इससे हट जाएँ इसको पहले इसको सहर एक बना देता हूं एक दो कि इसके नकोवी में नहीं बना देता हूं तो इससे हो कि हमाँ पास duplicate items नहीं होगे, अगर suppose यह तो बहुत कम words हैं, और उसकता list में आपके पास 1000 नाम हो, उसमें भी बहुत साइ duplicates हो, तो यार आप difference नहीं निकाल पाओगे, असब यससे पहले हम उनको करेंगे set में convert, set में convert करने से क्या होगा, duplicates items हट जाएंगे, तो मै हमको लिखना पड़ेगा, list 3 में पहले list में convert कर लेते हैं directly, यहाप लिखें set 1.symmetric underscore difference, ठीक है, set 1.symmetric underscore difference, आप लोगों जिनने sets पड़े हैं, 9th में उनको पता होगा कि यह symmetric difference क्या होता है, उसके बाद यहापे हम pass कर देंगे, set 2, तो उससे क्या होगा, कि set 1 और set 2 में जितनी भी चीज़ें हैं, जो कि common नहीं है, वो दोनों आ जाएंगी, और उसको list में हमने list function लगा है, इस वज़े से list में convert होके list 3 में store हो जाएंगी, आई होप आप लोग समझ रहे होंगे, list 2 में एक error हमें इसको पहले हटा दिता हूँ, तब जैसे मैं इसको run करूँगा प्रोग्राम को तो देखो क्या होता है, देख पा रहा है आप first list में one है, second में नहीं था, इस वज़े से बना आ गया, second list में three है, फर्स्ट लिष्ट में अगले वीडियो में तब तक के लिए, take care, bye bye